Welcome to the first part of this module. आज मैं आपके साथ एक बहुत ही अमेजिंग जर्नी पर चलने वाली हूँ, जहां हम E commerce नाम की इस गुत्थी को सुलझाएंगे। मैं ये गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि ये कोर्स आपको अपने बिजनेस के लिए एक नया पर्सपेक्टिव ज़रूर देगा। तो चलिए शुरू करते हैं एक फंडामेंटल क्वेश्चन से। What is e commerce? E commerce क्या है? अगर आप इस वर्ड को सिंपली स्प्लिट करें तो आपको दो सेपरेट वर्ड्स मिलेंगे, ई एंड कॉमर्स। सिर्फ डेफिनेशन की बात करें तो पहले आपको कॉमर्स का मतलब समझना होगा। उसको समझाने के लिए हम एक आवाज सुनेंगे। ध्यान से सुनिए, ये आवाज क्या है? वैसे तो ये आवाज कोलकाता के मशहूर बड़ा बाजार की है, पर वास्तव में ये आवाज है कॉमर्स की। कॉमर्स जिसे आप ट्रेडिंग, कारोबार या व्यापार भी कहते हैं। एक बिजनेसमैन के लिए ये आवाज music की तरह है। जितना ज्यादा शोर और भीड़ एक मार्केट में होती है, उसके लिए ये music उतना ही मधुर बन जाता है। ट्रेडिशनली कॉमर्स या ट्रेडिंग का मतलब होता है exchange of goods and service and their payment in money. अगर आप गुड्स या सर्विस का लेन देन करें और उनके बदले में पैसों का पेमेंट इन्वॉल्व हो तो ये कॉमर्स कहलाएगा या ट्रेडिंग कहलाएगा। और ये trading of goods and services जिस जगह पर होती है उसे हम बाजार या मार्केट कहते हैं। हजार साल पहले भी ये कॉमर्स होता था। तब नगर की मंडियों में या कस्बों के हाट में ट्रेडिंग होती थी। आज ये व्यापार छोटे शहरों में क्लॉथ मार्केट में, चांदनी चौक या सिटी सेंटर मार्केट्स में होता है और मेट्रो सिटीज में मॉल्स में या शोरूम्स में होता है। तो आइए अब एक दूसरी तरह की आवाज को सुनते हैं। इस आवाज में शोर कम है लेकिन भीड़ बेहद ज्यादा। ये आवाज है हमारे देश के उन करोड़ों लोगों की जो कंप्यूटर्स, लैपटॉप्स और मोबाइल पर internet यूज करके कुछ ना कुछ खरीद रहे हैं। मिसाल के तौर पर फ्लिपकार्ट डॉट कॉम, जो कि एक ऑनलाइन बाजार या मार्केट की तरह है, उसकी वेबसाइट पर 6 अक्टूबर को एक सेल लगी थी जिसका नाम था बिग बिलियन डे सेल। उस दिन इस वेबसाइट पर 100 करोड़ बार क्लिक किया गया, यानी कि हर सेकंड पच्चीस हजार से ज्यादा क्लिक्स।
जैसा कि मैंने कहा था, शोर नहीं पर भीड़ बहुत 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 ज्यादा है। E commerce इसी कम शोर वाले मार्केट्स पर जहां पर कई गुना ज्यादा भीड़ है, उनकी कहानी है। नॉर्मल कॉमर्स और E commerce में एक और छोटा सा फर्क है। ये देखिए, ये है मुंबई का फर्नीचर मार्केट, जबकि ये है www.pepperfry.com का लैंडिंग पेज। अगर दोनों की जगहों पर फर्नीचर की खरीद फरोख्त हो रही है तो फर्क क्या है? वेल, फर्क ये है कि इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स या E commerce की दुनिया में ट्रेडिंग इलेक्ट्रॉनिकली होती है, एक ऑनलाइन वेबसाइट या पोर्टल पर, ना कि किसी फिजिकल मार्केट में। तो अब हम फाइनली E commerce को डिफाइन कर सकते हैं। Let's end this section with the formal definition of e-commerce. E-commerce कह सकते हैं गुड्स और सर्विस की ट्रेडिंग जिसे किसी कंप्यूटर डिवाइस जैसे मोबाइल या लैपटॉप पर किया जाता है और जहां पैसों और इंफॉर्मेशन का एक्सचेंज internet के जरिए होता है, ना कि किसी फिजिकल लोकेशन पर। हमने E commerce की डेफिनेशन समझी, लेकिन रियल लाइफ में आपको ये डेफिनेशन नहीं दिखेगी क्योंकि E commerce रियल लाइफ में वेबसाइट्स की शक्ल लेता है। इंटरेस्टिंग कंपैरिजन है, जैसे शोरूम्स का फिजिकल एड्रेस होता है, वैसे ही E commerce में हर कंपनी का इलेक्ट्रॉनिक एड्रेस होता है, उसका यूआरएल या website link. So let's look at some of the biggest name in the Indian e-commerce. And I recommend you to visit these sites at least once while watching this video. इस वीडियो को पॉज करके इन सारी वेबसाइट्स को एक बार जरूर देखिए। हम अलग-अलग सेक्टर से कुछ नाम उठाएंगे और ये भी देखेंगे कि यहाँ बिकता क्या है। सबसे पहले देखते हैं ट्रैवल एंड बुकिंग सेक्टर में। यहाँ make my trip dot com, clear trip dot com, Yatra dot com और गो आई बीबो डॉट कॉम इंडिया के major air ticket booking portals हैं। एक नाम जो ट्रैवल बुकिंग का सबसे बड़ा नाम है और आप सब जानते हैं, I R C T C dot co dot in. Redbus dot in bus travel ticket booking के लिए और Expedia dot co dot in या Musafir dot com hotel booking के लिए काफी पॉपुलर वेबसाइट्स हैं। टैक्सी बुकिंग में Ola cabs, Uber, taxi for sure बड़े नाम हैं। यहाँ पे तो मोबाइल एप्लीकेशन पर ही सारा ट्रांजैक्शन होता है।
उसके अलावा नौकरी डॉट कॉम जॉब्स के लिए, जीवन साथी डॉट कॉम और शादी डॉट कॉम मैरिज अलायंस के लिए E commerce प्लेटफॉर्म्स हैं। नोटिस कीजिए, ये सभी सर्विसेज हैं। इन सभी वेबसाइट्स पर आप ऑनलाइन इलेक्ट्रॉनिक मीडियम्स के थ्रू पेमेंट्स करते हैं, ट्रैवलिंग या होटल बुकिंग या जॉब असिस्टेंस जैसी किसी सर्विस के लिए। अब एक बार ये भी सोचिए कि आज से 15 साल पहले आप क्या करते थे इन सर्विसेज के लिए। Ticketing, hotel booking, tour planning agents के थ्रू होती थी। नौकरी की ओपनिंग पेपर में आती थी, शादियां सिर्फ समाज के मैगजीन्स या सम्मेलन में हो सकती थी। E commerce ने किसी को पूरा, किसी को थोड़ा, पर बदला जरूर है। E commerce पर गुड्स का एक्सचेंज भी रेवोल्यूशन की तरह शुरू हो चुका है, खासकर इंडिया की बात करें तो। और ये जो नाम हम लेंगे, इनमें से कई नाम इतने बड़े हैं कि इनके न्यूज़पेपर के फ्रंट पेज पर और टीवी में प्राइम टाइम पर एडवर्टाइजमेंट भी आते हैं। प्रोडक्ट्स रिलेटेड E commerce में सबसे पॉपुलर होती है मार्केट प्लेसेस, यानी कि वो वेबसाइट्स जिनमें कि कई कैटेगरीज के प्रोडक्ट्स कई अलग-अलग सेलर्स के थ्रू बिकते हैं। ऑनलाइन मार्केट प्लेस में सबसे बड़े जायंट्स हैं फ्लिपकार्ट डॉट कॉम, अमेज़न डॉट इन और स्नैपडील डॉट कॉम। इसके अलावा ईबे डॉट इन भी एक पुराना और बड़ा प्लेयर है। इन मार्केट प्लेसेस में mobile, electronics, apparel, fashion, home decor, appliances, books जैसे कई कैटेगरीज के प्रोडक्ट्स आपको हैवी डिस्काउंट्स पर मिलेंगे। इसके अलावा E commerce में ऐसे भी वेबसाइट्स हैं जहां किसी पर्टिकुलर कैटेगरी या टारगेट ऑडियंस पर ज्यादा फोकस है। अ, मिसाल के तौर पे फर्नीचर के लिए फैब फर्निश, अर्बन लैडर या पेपर फ्राई। फैशन और एपरल के लिए Myntra dot com, Jabong dot com या Yepme dot com. Kids category में देखें तो first cry dot com, baby ओई डॉट कॉम जैसी वेबसाइट्स हैं। ग्लासेस एंड स्पेक्टिकल्स के लिए लेंसकार्ट डॉट कॉम है। तो अगर हम समराइज करें और बिजनेस लैंग्वेज में देखें तो E commerce को ई ट्रैवल और ई टेलिंग में डिवाइड किया जा सकता है। सर्विस सेक्टर में सबसे बड़ा ट्रैवल सेक्टर है जो ऑनलाइन है, इसे हम ई ट्रैवल कह सकते हैं। प्रोडक्ट्स एंड गुड्स सेक्टर में सबसे प्रोमिनेंट है ऑनलाइन रिटेल और इसे हम ई टेलिंग कहेंगे। हम ई टेलिंग को ज्यादा नजदीक से देखेंगे क्योंकि यहां पर हमें हर तरह का सेलर मिलेगा, जैसे कि इंपोर्टर, डिस्ट्रीब्यूटर, मैन्युफैक्चरर, एक्सपोर्टर वगैरह वगैरह।
Website is the new showroom. Is that really true? चलिए देखते हैं। इसे देखते ही जो एक नाम आपकी ब्रेन में चमकता है वो है शोरूम। इस नाम ने सालों में एक पहचान बनाई है कस्टमर के दिमाग में। इसी तरह से E commerce या ई टेलिंग ने कस्टमर के दिमाग में एक पहचान बनाई है अपनी वेबसाइट्स, प्रोडक्ट पेजेस और सर्च पेजेस के थ्रू, जो कि धीरे-धीरे शोरूम की जगह ले चुके हैं। इससे पहले कि हम अपनी जर्नी में आगे बढ़ें, आइए देखते हैं कुछ वेबसाइट्स के मेन पेजेस और प्रोडक्ट पेजेस को। ये है flipkart.com, amazon.in, snapdeal.com और ईबे का फ्रंट लैंडिंग पेज। और इन्हीं वेबसाइट्स पर अगर आप लैपटॉप बैग सर्च करें तो ये हैं इनके प्रोडक्ट सर्च पेजेस। येपमी, मिंत्रा और जैबोंग के फ्रंट लैंडिंग पेजेस और इनके प्रोडक्ट पेजेस। फैब फर्निश का प्रोडक्ट पेज और ये अर्बन लैडर का प्रोडक्ट पेज। आने वाले टाइम में हम इन वेबसाइट्स के बारे में और डिटेल में बात करेंगे। हम इन पेजेस को और नज़दीक से देखेंगे, पहले एक कस्टमर की नज़र से और फिर एक सेलर की नज़र से। जब तक ये कोर्स खत्म होगा, ये पेजेस आपके दिमाग में भी एक पहचान बना चुके होंगे। तो ये था एक brief introduction about e commerce. लेकिन एज अ बिजनेसमैन आपके लिए इस वक्त ई टेलिंग का इंपॉर्टेंस क्यों है? क्या कोई ऐसे साइंस हैं जो आपको अभी पकड़ने जरूरी हैं? कहीं कोई अपॉर्चुनिटी तो नहीं है जिसे आप देख नहीं पा रहे? कई बार गाड़ी हमारी आंखों के सामने से गुजरती है पर हम उस पर चढ़ नहीं पाते क्योंकि हमारे आसपास कोई भी उस मौके को नहीं भांप पाता। अगले सेशन में हम आपको कुछ फैक्ट्स, कुछ साइंस और कुछ फ्यूचरिस्टिक प्रिडिक्शन बताएंगे। We have a very strong case for e-commerce and why it should not be ignored.